हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है अमरजीत और स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। सो दोस्तों आज के इस वीडियो में जानेंगे कि कैसे wordpress वेबसाइट पर SSL certificate install किया जाता है। जी हाँ फ्रेंड्स, SSL install करने से आपका जो वेबसाइट का यूआरएल है उसके यूआरएल में HTTPS लग जाता है, यानी कि आपका जो साइट है वो सिक्योर है। तो आज के इस वीडियो में यही सीखेंगे कि कैसे wordpress वेबसाइट पर SSL certificate install किया जाता है। सो फ्रेंड्स, SSL install करने के दो तरीके हैं। आप चाहे तो अपने wordpress के डैशबोर्ड में जाकर ये काम कर सकते हैं, या फिर फ्रेंड्स आप चाहे तो अपने सी पैनल में जाकर भी ये काम कर सकते हैं। तो मैं आपको आज दोनों तरीके के बारे में बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने वेबसाइट में SSL install करेंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक देखते रहिएगा। इसी के साथ दोस्तों जो लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए या फिर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन भी प्रेस कर लो। तो चलिए फ्रेंड्स, चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको अपना जो वेबसाइट है उसमें जाकर दिखाता हूँ कि मेरा जो वेबसाइट है उसके यूआरएल में यहाँ पर नॉट सिक्योर लिख कर आ रहा है। तो शायद आपके केस में भी ऐसा हो रहा होगा। तो इसके लिए हम लोग इसी वेबसाइट पर यहाँ पर SSL certificate install करेंगे। तो फ्रेंड्स, SSL certificate install करने के दो तरीके हैं। आप चाहे तो अपने wordpress से ये काम कर सकते हैं, नहीं तो फ्रेंड्स आप सी पैनल जाकर भी SSL install कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम अपने होस्टिंग प्रोवाइडर से ये काम करेंगे, देन मैं आपको wordpress में भी बताऊंगा कैसे आप wordpress से इसे सिक्योर कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने होस्टिंग प्रोवाइडर के वेबसाइट में आ जाना है, यानी कि आपने जहां से भी होस्टिंग परचेस किया है आपको सबसे पहले उस वेबसाइट में लॉगिन हो जाना है। इसके बाद यहाँ से आपको अपने सी पैनल में आ जाना है। सो फ्रेंड्स, सी पैनल में एक ऑप्शन रहता है SSL certificate install करने का, अगर आपको SSL certificate फ्री मिला है तो। तो मेरे केस में मुझे डोमेन के साथ यहाँ पर मुझे SSL certificate भी फ्री मिला है, वो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। तो अभी आपको देखेंगे कि यहाँ पर आपको SSL certificate activation करके लिखा हुआ है, इसके बगल में सेटअप भी लिखा हुआ है। तो आपको सिंपली सेटअप पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद इंस्टॉल SSL certificate, और यहाँ से आपको अपना डोमेन सेलेक्ट कर लेना है और इंस्टॉल SSL पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है जब तक ये प्रोसेस पूरा कंप्लीट ना हो जाए। सो फ्रेंड्स, इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पॉपअप आएगा, तो आपको सिंपली इस पेज को यहाँ से क्लोज कर देना है। अब दोस्तों मैं अपने वेबसाइट में जाकर आपको दिखाता हूँ कि मेरा जो वेबसाइट है वो सिक्योर हुआ या फिर नहीं। तो मैं इसे रिफ्रेश करता हूँ। सो गाइस, आप लोग देखेंगे कि मेरा जो वेबसाइट का यूआरएल है वहाँ पर एक छोटा सा लॉक बन गया है, यानी कि मेरा जो वेबसाइट है वो यहाँ पर सिक्योर हो गया है, मेरे वेबसाइट में SSL certificate install हो गया है। तो अब हम जानेंगे कि कैसे हम wordpress से SSL install करेंगे। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको एक छोटा सा प्लगइन इंस्टॉल करना है। तो चलिए जानते हैं कि वो कौन सा प्लगइन है और कैसे इसे एक्टिवेट करना है।
सो फ्रेंड्स, प्लगइन की मदद से SSL install करना काफ़ी आसान है। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने wordpress के डैशबोर्ड में लॉगिन हो जाना है। यहाँ पर आने के बाद आपको लेफ्ट साइड में एक ऑप्शन दिखाई देगा प्लगइन्स का। यहाँ पर वो प्लगइन्स में जाना है और यहाँ से ऐड न्यू प्लगइन में आ जाना है। सो फ्रेंड्स, यहीं पर आपको एक प्लगइन का नाम भी सर्च करना है। तो मैं आपको प्लगइन का नाम बताता हूँ। इसका नाम है रियली सिंपल SSL। तो यहाँ पर अगर आप लोग SSL भी लिखकर सर्च करेंगे तो आपको जो पहला प्लगइन दिखाई दे रहा है रियली सिंपल SSL नाम का, आपको इस पहले वाले प्लगइन को अपने wordpress में इंस्टॉल कर लेना है। तो यहाँ से मैं इसे इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो इसे इंस्टॉल करने के बाद आपको इसे एक्टिवेट भी कर देना है। बस फ्रेंड्स, आपको बस इतना ही काम करना है। इसके बाद फ्रेंड्स, अगर आपको यहाँ से SSL certificate मिला हुआ है तो ये प्लगइन उसे खुद ब खुद चेक कर लेगा और आपके साइट में इसे लगा देगा, यानी कि आपका जो URL है उसे यहाँ से ये सिक्योर कर देगा और आपका जो URL है उसमें HTTPS लगा देगा। तो फ्रेंड्स, है ना काफ़ी सिंपल प्रोसेस। इस तरीके से आप लोग भी अपने वेबसाइट पर SSL certificate install कर सकते हैं। सो आई होप गाइस आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा।
And on and on we'll go.